नमस्कार दोस्तों, Technicalmasti चैनल पर आप सभी का स्वागत है और आज की इस वीडियो में मैं लेके आया हूं Samsung Galaxy M series का लेटेस्ट smartphone जिसका नाम है Samsung Galaxy M04। तो आज करेंगे इसकी unboxing, नजर डालेंगे basic features, look design, camera पर, देखेंगे कैसा रहता है ये smartphone आपके लिए। फर्स्ट ऑफ ऑल इसका प्राइस हम जान लेते हैं। दोस्तों ये आपको ऑनलाइन स्टोर पर मिल जाएगा नौ हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में। इसमें आपको मिलेगी four G B RAM, sixty four G B का इंटरनल स्टोरेज। रियर में आपको thirteen plus two megapixel के dual camera, front selfie camera five megapixel और बैटरी फाइव थाउजेंड एम एच की। इसके अलावा क्या क्या दिया गया है इसमें खास, आगे हम वीडियो में देखने वाले हैं, तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चैनल पे आए हो फर्स्ट टाइम और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर दीजिए, ऐसी वीडियोस मैं आपके लिए यहाँ पर रेगुलर लाता रहता हूँ। तो सबसे पहले हम बॉक्स पैकिंग पर नजर डालते हैं। तो व्हाइट कलर का ये बॉक्स है जहां पर आपको मोबाइल का डिजाइन बॉक्स पर देखने को मिल जाता है। Samsung Galaxy M04 यहाँ पर लिखा हुआ है और बैक साइड में कुछ हेडलाइन फीचर्स दिए गए हैं। H D plus P L S L C D display आपको इसमें मिलती है, dual camera, five thousand M H battery और कैमरा डिटेल्स यहाँ पर नीचे दी गई है। तो चलिए अब हम इसके बॉक्स को जल्दी से ओपन कर लेते हैं और अंदर देखते हैं मैं बॉक्स में क्या-क्या दिया गया है। तो यहाँ पर हमने जैसे ही बॉक्स को ओपन किया तो सबसे ऊपर रखा हुआ मिलता है smartphone. इसे फिलहाल के लिए हम साइड में रख लेते हैं। अंदर देखते हैं तो कितने वोट का ये चार्जर है और इस चार्जर अडेप्टर को देख के तो इतनी हैरानी हो रही है दोस्तों। यहाँ पर देखिए फाइव वोल्ट one point five five ampere की आउटपुट रेटिंग इस चार्जर से मिलती है, यानी कि एक साढ़े सात वोट का नॉर्मल सा चार्जर इसके साथ दे दिया है। कम से कम दस वोट का ही दे देते। इसके बाद हम यूएसबी केबल देखें तो लेंथ आज तक वही रखी हुई उन्होंने, काफ़ी शॉर्ट, इतनी छोटी सी डाटा केबल देते हैं, वो भी टाइप सी मिल गई है यहाँ पर। हालांकि मुझे लगा था माइक्रो यूएसबी केबल ना हो। इसके अलावा बॉक्स में आपको कुछ नहीं मिलेगा। एक छोटा सा बॉक्स खुद ही ऊपर चले जाता है जिस पर आपको samsung की ब्रांडिंग, इस पर सिम इजेक्टर पिन, अंदर quick start guide, user manual आपको मिलेगा, कवर आपको इसके साथ नहीं मिलता है। अब हम डायरेक्ट आते हैं हमारे smartphone पर जो रैपर में काफी अच्छे से पैक किया गया है। और ये देखिए, ये रहा smartphone. ड्रॉप नॉच डिस्प्ले आपको इसमें मिलती है, पहले से कोई भी स्क्रैच गार्ड लगा हुआ आपको इस पर नहीं मिलेगा। अब इसे हम बूट करेंगे तब तक इसका बैक बॉडी देख लेते हैं। तो यहाँ पर आपको ग्लोसी फिनिशिंग के साथ इसका बैक पैनल मिलता है, कर्वी बैक पैनल है, प्लास्टिक बॉडी है, नीचे samsung की ब्रांडिंग है। विदाउट कवर आप इसे यूज करोगे तो काफी जल्दी इसका बैक पैनल जितना सुंदर दिख रहा है उतना ही जल्दी काफी खराब हो जाएगा। कैमरा सेटअप पे नजर डालें तो यहाँ पर आपको दो लेंस नजर आ रहे हैं, जिसमें मेन कैमरा तो थर्टीन मेगापिक्सल का और टू मेगापिक्सल का depth sensor camera with LED flash light. ज्यादा कोई खास नहीं लगा इसका सेटअप, नॉर्मल सा यहाँ पर दिया गया है। फ्रंट में आपको ड्रॉप नॉच के अंदर मात्र फाइव मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। फिंगरप्रिंट सेंसर भी ये smartphone आपको नहीं दे रहा है। साढ़े नौ हजार रुपए हम खर्च कर रहे हैं और आपको इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर भी नहीं दिया गया है। कॉर्नर इसके राउंडेड है, जहां power on key plus volume rockers, ऊपर की साइड आपको सेकेंडरी माइक नॉइस कैंसिलेशन के लिए मिल जाता है। लेफ्ट साइड में मिलती है सिम ट्रे और बॉटम में 3.5 mm का audio jack, primary mic, charging jack और स्पीकर ग्रिल्स दिए गए हैं। और इसकी सिम ट्रे को भी चेक कर लेते हैं, कहीं पता लग रहा है कि हमें हाइब्रिड स्लॉट तो नहीं पकड़ा दिया है। जी हाँ, ट्रिपल कार्ड स्लॉट मिल जाते हैं, यानी कि दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों एक साथ आप इस पर लगा सकते हैं। सो फाइनली दोस्तों हमने इस smartphone को इंस्टॉल कर लिया है। हालांकि इंस्टॉलिंग करते टाइम भी ये थोड़ा सा लैग हुआ। बाकी यहाँ पर आपके सामने डिस्प्ले है, कलर्स काफ़ी अच्छे लग रहे हैं और डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस है इसे भी एक बार फुल करके देख लेते हैं। 450 निट्स की ब्राइटनेस मिलती है। दोस्तों अगर आप आउटडोर भी यूज़ करते हो तो ईजिली आप इस smartphone को आउटडोर में भी यूज़ कर सकते हो, ब्राइटनेस अच्छी मिल जाती है। इसके बाद हमारी नज़र जाती है एज और बेजल्स पर। कॉर्नर और ऊपर से तो ठीक है, लेकिन नीचे चिन थोड़ी सी ज़्यादा आपको नजर आएगी। यहाँ पर यूजर इंटरफेस देखें तो स्क्रॉल अप करते ही यहाँ पर सारे के सारे एप्लीकेशन आपको नजर आते हैं। 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है। कुछ प्री इंस्टॉल ऐप यहाँ पर नजर आ रही हैं, हालांकि अनवांटेड एप्लीकेशन को आप फोन से रिमूव कर सकते हैं। इसमें आपको मिलती है 6.5 इंच की पीएलएस एलसीडी डिस्प्ले जिसका एस्पेक्ट रेशो है twenty to nine, screen resolution seven twenty into sixteen hundred pixel और पिक्सल डेंसिटी आपको टू सेवेंटी पीपीआई की मिलती है। स्क्रीन टू बॉडी रेशो 81.85% का दिया गया है। इसके अलावा 164.2 मिलीमीटर इसकी हाइट है, 75.9 मिलीमीटर विड्थ और 9.1 mm की थिकनेस। वेट है 188 ग्राम, 5000 mAh की बैटरी इस पर लगी हुई आपको मिलती है। इसके बाद हम इसकी सेटिंग को ओपन करेंगे तो सेटिंग का जो इंटरफेस है वो कुछ इस तरह का आपके सामने खुलता है, जहां सारे ऑप्शन आपको नजर आ रहे होंगे। सबसे नीचे अबाउट फोन सेक्शन दिया गया है, इसे ओपन करें तो ज्यादा कोई जानकारी इसके अबाउट फोन सेक्शन के अंदर आपको नहीं देता है samsung. सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन के अंदर चलते हैं। वन यूआई कोर वर्जन आपको 4.1 दिया गया है, एंड्रॉइड वर्जन 12 मिल जाता है। बाकी यहाँ पर रैम क्या है, स्टोरेज क्या है, ये कहीं भी मेंशन नहीं किया है। सेटिंग में बाहर आके देखते हैं, यहाँ पर कहीं ना कहीं आपको नजर आ जाएगा। तो बैटरी एंड डिवाइस केयर के अंदर हम चलते हैं तो यहाँ पर चेकिंग कर रहा है और ग्रेट, और यहाँ पर बैटरी का इंफॉर्मेशन मिल जाता है। 56% बैटरी अवेलेबल है अभी फोन में। स्टोरेज देखिए सिक्सटी फोर जी बी में से लगभग सोलह पॉइंट आठ जी बी ऑलरेडी यूज हो चुका है। बाकी आपको यूज के लिए फ्री मिल जाता है। एक्सपेंडेबल मेमोरी वन टेराबाइट तक आप इसमें बढ़ा सकते हैं। स्टोरेज टाइप E M M C five point one का दिया गया है। रैम देखिए फोर जी बी में से लगभग one point six G B already यहाँ पर अभी यूज़ हो रहा है या फिर अभी यूज चल रहा है। 2.1 जीबी अवेलेबल है यूज़ के लिए। एक्सपेंडेबल रैम आपको यहाँ पर नहीं दी गई है, यानी कि वर्चुअल रैम आपको इसमें नहीं मिलती है। बाकी प्रोसेसर क्या दिया है वो भी यहाँ पर कहीं मेंशन नहीं किया हुआ है। चलिए हम बताते हैं आपको। 2.3 गीगाहर्ट्ज़ का ऑक्टा कोर प्रोसेसर मिलता है। चिपसेट मीडियाटेक हीलियो पी थर्टी फाइव का आपको इसमें दिया गया है, जो बेस्ट है। ट्वेल्व एन एम के फैब्रिकेशन पर graphic power V R G eight three two zero के आपको इसमें मिलते हैं। इसके अलावा L P D D R four X की रैम मिल जाती है। अब आए बारी कैमरा की, तो कैमरा भी ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर तो कैमरा ने कोई परमिशन भी नहीं मांगी, तो कैमरा हो गया है ओपन। तो कैमरा क्लैरिटी अच्छी है, वैसे बुरा भी नहीं है कैमरा। और जूमिंग पावर देखें तो आप इससे कर पाओगे पूरा दस गुना जूम सपोर्ट मिल जाता है दोस्तों। ये देखिए टेन एक्स जूम सपोर्ट, काफ़ी अच्छा जूम है, इमेज फट नहीं रही है, कलर फेल नहीं हो रहे, तो कैमरा क्लैरिटी के मामले में मुझे अच्छा लगा। प्राइस के हिसाब से बहुत ही बढ़िया कैमरा आपको इसमें मिल जाता है। बाकी अदर कैमरा फीचर्स में क्या क्या दिए गए हैं देखते हैं। तो मोर सेटिंग को ओपन किया हमने, तो यहाँ पर प्रो, पैनोरमा, फोर्ड और हाइपर लैप्स यहाँ पर दिया गया है, लेकिन दोस्तों स्लो मोशन और टाइम लैप्स आपको नज़र नहीं आ रहे हैं, तो ये दोनों फीचर्स आपको इसके अंदर नहीं मिलेंगे। पोर्ट्रेट का आप यूज़ कर सकते हैं, अगर आपको ऑब्जेक्ट बिल्कुल क्लियर और बैकग्राउंड ब्लर चाहिए तो आप इसका यूज़ भी कर सकते हैं। फ्रंट सेल्फी कैमरा नॉर्मल सा पाँच मेगापिक्सल का दिया गया है, अभी पोर्ट्रेट मोड में है तो बैकग्राउंड इसने पूरा का पूरा ब्लर कर दिया है। हम नॉर्मल मोड में आ जाते हैं, तो ये रहा इसका नॉर्मल सेल्फी कैमरा एक फाइव मेगापिक्सल का। प्राइस के हिसाब से उतना अच्छा कैमरा नहीं मिलता आपको इसमें, साढ़े नौ हज़ार रुपये की कीमत में ये smartphone मिल रहा है और एक घटिया सा सेल्फी कैमरा आपको इसमें मिलता है। कैमरा क्लैरिटी अच्छी है, लेकिन दोस्तों अगर आपको कलरफुल कैमरा पसंद आते हैं तो बिल्कुल इसका सेल्फी कैमरा आपको पसंद नहीं आने वाला। हालांकि आप इसमें ग्रुप सेल्फी भी ले सकते हैं अगर आपके एक दो दोस्त साथ हैं। इसके अलावा नया smartphone है samsung की ओर से, मुझे लगा काफ़ी कुछ खास फीचर्स आपको दिए गए होंगे। एक अच्छा फास्ट चार्जर मिलना चाहिए था, साथ में एक अच्छा प्रोसेसर मिलना चाहिए था, फुल एच डी प्लस डिस्प्ले तो मिलना चाहिए था। दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप इस smartphone को परचेज करो ही करो, क्योंकि मुझे ये परचेज करने लायक नहीं लगा। दोस्तों सेल के अंदर आपको जब samsung के ही अदर smartphone एफ थर्टीन है, एम थर्टीन है, साढ़े नौ हज़ार रुपये के आसपास मिल रहे हैं। बहुत ही बढ़िया smartphone, full H D plus display मिलती है दोस्तों आपको उनमें, कैमरा भी आपको फिफ्टी मेगापिक्सल से ऊपर मिल जाते हैं। तो ध्यान रखिए अगर आपको samsung के ही smartphone पसंद है तो सेल में देख लीजिए, आपको बहुत ही सस्ते मिल जाते हैं। अगर आपके पास कार्ड है, कार्ड का यूज करके और भी कम रेट में आपको मिल जाते हैं। तो मैं यहाँ पर इस smartphone को साढ़े नौ हज़ार रुपये में खरीदने के लिए आपको बिल्कुल भी नहीं कहूँगा। साढ़े आठ या नौ हज़ार रुपये लगा के आप खरीद सकते हो, बाकी इतना ऊपर खर्च करने की कोई जरूरत नहीं है। मुझे कहीं से भी ये smartphone बढ़िया नहीं लगा, ना ही इसकी बिल्ड क्वालिटी है, काफ़ी कमज़ोर सी बॉडी है, अगर ये गिर जाए तो वहाँ कसम
क्या बोला तूने?
काफ़ी कमज़ोर सी बॉडी है, अगर गिर जाए तो माँ कसम ये भी तो टूट जाएगा बहुत जल्दी। उतनी मजबूत बॉडी भी नहीं लगती इसकी जितने की आपको एफ थर्टीन एम थर्टीन के मोबाइल में मिल जाती है। क्वाड कैमरा सेटअप मिलता है दोस्तों उन smartphone में आपको, यहाँ तो सिर्फ आपको डुअल कैमरा ही दिए गए हैं। और चार्जर देखिए टेन what तक का भी नहीं मिलता है। बाकी तो आप सभी की पसंद मैटर करती है। तो आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी की जरूर कुछ ना कुछ काम आएगी, जिससे आपको मोबाइल परचेस करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलता है अगली वीडियो में अगले unboxing के साथ, तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।